hello everyone, तो आज हम पढ़ने वाले हैं microtome के बारे में, थोड़ा देखेंगे क्या होता है। तो सबसे पहले ये ये इसका बैकवर्ड व्हील होता है, ठीक है। ये सामने पे हमारा होता है स्टेज, जिसमें हमारा नाइफ फिट करते हैं हम, साइड में क्लैम्प्स रहते हैं जिनसे नाइफ फिट हो जाता है। आगे पे जो है ये ब्लॉक होल्डर होता है, इसमें हम हमारा टिश्यू का ब्लॉक को होल्ड करवाते हैं। यहाँ पे हमें पता चलता है हमारा microtome कितने माइक्रोन पे सेट है। ये नॉब है जिसकी हेल्प से हम इसे सेट कर सकते हैं। यहाँ पे हमें नंबर ऑफ़ टर्न्स का पता चलता है कितने अभी तक हमने नंबर ऑफ़ टर्न्स कंप्लीट किए हैं। ये है हमारा व्हील और व्हील का हैंडल, नीचे की साइड पे इसका ब्रेक होता है व्हील का, ठीक है। इसको ऑन करने के बाद हमारा जो व्हील है वो रोटेट करना स्टार्ट हो जाता है। और ये है नॉर्मल जो हमारा एक rotatory microtome होता है लैब में, मैनुअल microtome है ये, ठीक है, रोटेटरी। नीचे की साइड पे है इसकी वेस्टेज ट्रे, जितना भी वेस्ट होता है पैराफिन वेस्ट वो सब इसमें रहता है और इसे हम इस ईजीली निकाल के डस्टबिन वगैरह में डाल सकते हैं। बस यही है कि धीरे धीरे वो हम उसको रोटेट करवाते हैं व्हील को और अपना सेक्शन को लगा के यहाँ पे हम आराम से बिल्कुल काट सकते हैं, कोई वो नहीं होता। दूसरा है ये हमारा टिश्यू फ्लोटिंग बाथ। ये टिश्यू फ्लोटिंग बाथ का टेम्परेचर रहता है फिफ्टी डिग्री सेल्सियस के अराउंड। इसमें हम क्या करते हैं, पानी को गर्म करते हैं और जो भी हमने सेक्शंस काटे हैं वो डाल देते हैं। नेक्स्ट है हमारा, ये भी मैनुअल मैनुअल नहीं है ये ये इलेक्ट्रॉनिक microtome है, ये इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, है वैसा ही, बस इसमें थोड़ी चीज़ें डिफरेंट है। जैसे कि इसमें यहाँ पे ऑप्शंस दिए हैं, ये जो ऑप्शंस हैं ये आपका जो ब्लॉक होल्डर है उसको आगे और पीछे करने के लिए काम आते हैं। देखिए यहाँ पे आगे और पीछे करने के लिए, ये अभी आगे हो रहा है और अब ये बैकवर्ड जाएगा, तो जहाँ वहाँ पे बैकवर्ड और फॉरवर्ड व्हील की हेल्प से करते हैं, यहाँ पे हम इन बटन्स की हेल्प से करते हैं। नेक्स्ट इसमें सारा कुछ दिया हुआ है। नीचे की साइड पे हमारे पास ऑप्शंस रहते हैं ट्रिम का और कट का। अगर आपको ट्रिम करना है तो आप ट्रिम का ऑप्शन ट्रिम वाली की पे प्रेस कर दीजिए, अगर आपको कट करना है तो आप कट वाली की पे प्रेस कर दीजिए। इसके अलावा इसके ऊपर पे हमें इन्फो और रीसेट का ऑप्शन भी मिल जाता है। इन्फो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी अभी तक की। रीसेट में अगर आपको कोई फंक्शन रीसेट करना है तो वो आप आराम से वहाँ से रीसेट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है प्लस और माइनस वाली कीज़। प्लस और माइनस वाली कीज़ की हेल्प से आप माइक्रोन को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। जितने भी माइक्रोन पे आपको सेट करना है आप आराम से कर सकते हैं। तो अब हम हमारा जो ब्लॉक हमने रेडी किया था वो हम ब्लॉक होल्डर में लगाएंगे और पहले हम ट्रिम करते हैं। ट्रिम जो करते हैं हम नॉर्मली टेन से फिफ्टीन माइक्रोन पे करते हैं और जो कटिंग होती है वो टू से थ्री माइक्रोन पे होती है। और एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, जब भी हम ब्लॉक को अटैच करते हैं हमारे ब्लॉक होल्डर में, तो जो उसका हम ओरिएंटेशन रख रहे हैं, जिधर की साइड को लेफ़्ट या राइट जैसा भी रख रहे हैं, हमें उसे मार्क कर लेना है, क्योंकि जब भी आप दोबारा से उस ब्लॉक को ब्लॉक होल्डर में लगाओगे तो जो उसका ओरिएंटेशन आपने पहली बार में रखा था वही आपको रखना है, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, उसको आप चेंज नहीं कर सकते।
ठीक है। सबसे पहले हम करेंगे ट्रिमिंग। ट्रिमिंग से क्या होगा, ट्रिमिंग तब तक करते हैं जब तक जो हमारा पैराफिन वैक्स वाला ब्लॉक है वो बिल्कुल इक्वल ना हो जाए, इवन ना हो जाए चारों साइड से, तब तक हम उसकी ट्रिमिंग करते हैं। और जब एक बार सेक्शन आना स्टार्ट हो जाए हमारी ट्रिमिंग वाले में, उसके बाद हम प्रॉपर कटिंग करते हैं। तो पहले ट्रिमिंग करेंगे टेन माइक्रोन पे, उसको, उसकी थिकनेस को इक्वल करेंगे। फिर थोड़ी देर के लिए जो हमारा ब्लॉक है उसको हम फ्रीज़र में रख देते हैं और दोबारा से जब हम कटिंग करनी होती है तब हम फ्रीज़र में से निकालते हैं और फिर उसको थ्री माइक्रोन पे या टू माइक्रोन पे सेट करके कटिंग करना स्टार्ट करते हैं। जो हमारे सेक्शंस नीचे की साइड पे बन के आ रहे हैं इनको हम रिबन्स बोलते हैं। जो ये प्रॉपर लंबा सा लेयर आ रहा है इसको हम रिबन बोलते हैं। ये जो रिबन्स होते हैं इनको हम जब कट कर लेते हैं तो इसमें काफ़ी रिंकल्स रहते हैं, क्योंकि पैराफिन वैक्स है वो इकट्ठी हो जाती है, तो इसलिए हम टिश्यू फ्लोटिंग बाथ का यूज़ करते हैं। टिश्यू फ्लोटिंग बाथ का temperature fifty to fifty degree Celsius रहता है। जब हम उसमें ये पैराफिन वाला जो हमारा रिबन है वो डालेंगे तो इसमें जितने भी रिंकल्स होंगे वो सब रिमूव हो जाते हैं। यही टिश्यू फ्लोटिंग बाथ का काम भी होता है। Microtome के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि sliding microtome, freezing microtome, ultra microtome, these all are different type of microtomes available. इन सब का use according to the need होता है, अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट होता है। जो हम रूटीनली यूज़ करते हैं, जो कि बेसिक लेबोरेटरीज़ में नाइफ़ यूज़ होते हैं, वो डिस्पोजेबल नाइफ्स होते हैं और उनके ऊपर एक कोटिंग होती है, पॉली टेट्राफ्लूरोइथाइलिन की कोटिंग रहती है। ये दो टाइप के होता है, हाई प्रोफाइल और low profile, depend on the condition use किए जाते हैं अलग अलग लेबोरेटरीज़ में।